Namashkar Dosto, electrical technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Electrical Wiring के बारे में है और ये Electrical Wiring के class 2 है। दोस्तों, इस वीडियो के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हम Contactor का उपयोग करते हैं और जो हमारा NO NC contact होता है उसका उपयोग हम Circuit में किस प्रकार से करेंगे उसके बारे में सीखेंगे। दोस्तों, Contactor से रिलेटेड मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। उस वीडियो में मैंने आपको ये सभी चीज़ें बता के रखा हूँ, यानी कि Contactor क्या होती है, Contactor के पावर टर्मिनल, कंट्रोल टर्मिनल क्या होते हैं, Contactor का कॉइल क्या होता है, Contactor में NO NC contact क्या होते हैं, एयर डोम ब्लॉक क्या होता है और वो कैसे काम करते हैं, और बहुत सी चीज़ें मैं आपको उस वीडियो में बता चुका हूँ। ठीक है, यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, जो हमारा Contactor होता है उसमें तीन टाइप के टर्मिनल होते हैं। पहला तो ए वन टर्मिनल और ए टू टर्मिनल। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा ए वन टर्मिनल है और ये हमारा ए टू टर्मिनल है। ठीक है, ए वन और ए टू टर्मिनल Contactor के कॉइल के टर्मिनल होते हैं। इसमें हमें क्या करना पड़ता है, फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, जो हमारा Contactor होता है उसमें पावर टर्मिनल होते हैं। पावर टर्मिनल हमारा L one, L two, L three, L four, ठीक है, और T one, T two, T three और टी फोर होता है। इनका Terminal Number 1 से लेके 8 तक होता है। अब जो हमारा पावर टर्मिनल होता है उसमें हम क्या करते हैं, लोड को कनेक्ट करते हैं, यानी कि जो हमारा मोटर होता है उसके लिए जो मेन केबल कनेक्ट होता है उसको हम इन पावर टर्मिनल पे कनेक्ट करते हैं। ठीक है, अब ये जो हमारा पावर टर्मिनल है इसको चालू और बंद करने के लिए हम Contactor के कॉइल में पावर सप्लाई देते हैं, जिससे हमारा जो Contactor है वो चालू और बंद होता है। अब ये जो हमारा Contactor है इसमें एक NO NC contact भी होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं एनओ और NC contact. ठीक है, ये जो हमारा NO NC contact होता है उसको उपयोग हम इंडिकेशन के लिए या फिर इंटरलॉकिंग के लिए या फिर कोई लॉजिक को डेवलप करके उसको उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आगे और डिटेल से सीखेंगे। बस आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हमारा Contactor होता है उसके तीन टाइप के कॉन्टैक्ट होते हैं। ठीक है, ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया हूँ। अब उन सभी कॉन्टैक्ट का सिंबल किस प्रकार से होता है, तो देखिए जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट होता है उसका सिंबल हम इस प्रकार से बना सकते हैं या फिर इस प्रकार से बना सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारा जो NC contact होता है उसका सिंबल इस प्रकार से बना सकते हैं या फिर इस प्रकार से बना सकते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए दोस्तों, जो हमारा Contactor का कॉइल होता है उसका सिंबल हमें इस प्रकार से बनाना पड़ता है। देखिए यहाँ पे जो हमारा Contactor था, यदि मुझे चालू करना हो तो हम क्या करते हैं, उसके साथ एक पुश बटन को कनेक्ट करते हैं। ठीक है, जिससे क्या होगा, यदि मैं पुश बटन को प्रेस करूँ तो हमारा Contactor चालू हो जाए और उसको रिलीज करने पे Contactor हमारा बंद हो जाती है। अब यदि आपको यही ड्राइंग आपको Circuit डायग्राम के हिसाब से दिखाना है तो कैसे दिखाओगे, तो देखिए आपको कुछ इस प्रकार से Circuit डायग्राम को ड्रॉ करना पड़ेगा। ये हमारा Contactor का कॉइल हो गया ए वन और ए टू टर्मिनल, ठीक है। ए टू टर्मिनल पे हमने न्यूट्रल सप्लाई डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया और जो ए वन टर्मिनल पे फेज सप्लाई आ रही थी उसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे पुश बटन को कनेक्ट कर दिया गया। ये जो पिक्चर में कनेक्शन किया गया वही सेम टू सेम कनेक्शन यहाँ पे किया गया है। अब यहाँ पे यदि कोई व्यक्ति मुझसे ये कहता है कि यहाँ पे आपको एक और पुश बटन कनेक्ट करना है जिससे कि आप दो जगह से इस Contactor को चालू कर सकें, ठीक है, तो उसका कनेक्शन कैसे करोगे? तो यहाँ पे आपको कनेक्शन करने के लिए आप क्या करोगे कि ये जो हमारा पुश बटन है इसके पैरेलल में एक और पुश बटन को कनेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर मैंने एक पुश बटन ले लिया और इसको क्या करूँगा, यहाँ से एक फेज सप्लाई दे दूंगा और इसको ले जाके यहाँ पे दोबारा कनेक्ट कर दूंगा। यानी कि ये जो हमारा पुश बटन था इसको मैंने इस पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब मैं यदि इसको प्रेस करूँ या फिर इसको प्रेस करूँ, हमारा जो Contactor है वो चालू हो जाएगा। अब यदि मुझे और जगह से कंट्रोल करना है, यानी कि मुझे एक और जगह से इस Contactor को चालू करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसी पुश बटन के पैरेलल में एक और पुश बटन को कनेक्ट कर दूंगा। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, मैं जब तक इस पुश बटन को प्रेस करके रखूँ तब तक हमारा Contactor चालू रहेगा, ठीक है। जैसे मैं इसको रिलीज कर दूंगा Contactor दोबारा ऑफ हो जाएगा, ठीक है। अब यदि मैं इसको होल्ड करके रखना है, यानी कि एक बार पुश बटन को प्रेस करने के बाद हमारा Contactor चालू ही रहना चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए Circuit कैसे बनाएं, तो देखिए यहाँ पे आपको एक होल्डिंग Circuit बनाना पड़ता है। होल्डिंग Circuit कैसे बनाएंगे देख लीजिए। देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको, ये जो Contactor है इस Contactor का एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। एनओ कॉन्टैक्ट का Terminal Number तेरह चौदह होता है। दोस्तों जो हमारा Contactor होता है उसमें Terminal Number लिखा होता है, उस Terminal Number को देख के आप पता कर सकते हो कि ये एनओ कॉन्टैक्ट है या फिर NC contact है। यदि आप सीखना चाहते हैं कि कैसे पता करेंगे तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, आप वहाँ पर क्लिक करिए और उस वीडियो को देख लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है उसको हमें क्या करना है, इसी पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट कर देना है। तो मैं यहाँ से एक wire को कनेक्ट करके इसके तेरह नंबर पे कनेक्ट कर दूंगा और चौदह नंबर से एक wire को कनेक्ट करके यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा। तो ये मैंने क्या किया, इस पुश बटन के पैरेलल में इस एनओ कॉन्टैक्ट को कनेक्ट कर दिया। अब यदि मैं इस पुश बटन को प्रेस करता हूँ तो हमारा Contactor चालू हो जाएगी और चालू होने के बाद क्या होगा, इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज होंगे, ठीक है। जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो NC बन जाएगा और NC contact NO बन जाएगा। उसके बाद क्या होगा, ये जो पावर सप्लाई है यहाँ से फ्लो होते हुए यहाँ से आते हुए इस Contactor के कॉइल में चली जाएगी और जो हमारा Contactor है वो चालू ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा जो Contactor है वो चालू ही रहेगा। अब यदि मुझे इसको बंद करना है तो मैं क्या करूँ, तो मैं इसके लिए क्या करूँगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे मैं एक पुश बटन को कनेक्ट कर दूंगा। यहाँ पे पुश बटन को कनेक्ट करने से फ़ायदा ये होगा, यदि मैं इस Contactor को बंद करना चाहूँ तो इसको प्रेस करके बंद कर सकता हूँ। अब यदि मुझे और जगह से बंद करना है, यानी कि इस Contactor को और दूसरे जगह से बंद करना है, तो हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हमें पुश बटन को सीरीज में कनेक्ट करना पड़ेगा। यानी कि मैं यहाँ पे एक और पुश बटन को कनेक्ट कर दूंगा। यानी कि यदि मुझे Contactor को कई जगह से चालू करना है तो उसके लिए मैं क्या करूँगा कि एनओ कॉन्टैक्ट को पैरेलल में कनेक्ट करते जाऊँगा। आप जो भी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं इस Contactor को चालू करने के लिए, जैसे कि सेंसर, लिमिट स्विच, जो भी हो इस Contactor को चालू करने के लिए उपयोग कर रहे हैं, उसको आपको पैरेलल में कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है।
और यदि आप इसको बंद करने के लिए circuit डायग्राम बना रहे हैं, यानी कि सेंसर के द्वारा बंद करना है या फिर लिमिट स्विच के द्वारा बंद करना है या फिर कोई भी अदर electrical इक्विपमेंट का उपयोग करके इस circuit को ब्रेक करना है, तो आप क्या करोगे कि इस circuit के सीरीज में कनेक्ट करोगे, यानी कि इस टॉप पुश बटन के सीरीज में कनेक्ट करते चले जाओगे। अब यदि मुझे इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करना है तो कैसे करूँगा, तो देखिए यहाँ पे मैं N O N C contact ले लेता हूँ और ये जो हमारा N O N C contact है इसके द्वारा मैं इंडिकेशन लैम्प का कनेक्शन करूँगा। तो इंडिकेशन लैम्प का यदि मुझे कनेक्शन करना है तो हम क्या करेंगे कि ये जो फेज सप्लाई है यहाँ से एक wire को कनेक्ट करूँगा और इस एन सी कॉन्टैक्ट के साथ कनेक्ट करके ये जो हमारा ग्रीन इंडिकेशन लैम्प है, यानी कि हमारा जो ऑफ इंडिकेशन लैम्प है उसको फेज सप्लाई और यहाँ से मैं इसको क्या करूँगा, न्यूट्रल सप्लाई दे दूंगा, ठीक है। यानी कि ये जो हमारा इंडिकेशन लैम्प था उसको फेज सप्लाई देने पे और न्यूट्रल सप्लाई देने पे ये ग्लो करेगा, ठीक है। ये जो हमारा एनसी कॉन्टैक्ट था वो हमेशा पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देता है। अब यदि मेरा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई ऑन है तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे इंडिकेशन लैम्प में चली जाएगी और ये जो इंडिकेशन लैम्प है वो ग्लो होगा। ये जो इंडिकेशन लैम्प है वो कब ग्लो होगा, जब हमारा Contactor ऑफ रहे, ठीक है। यदि मैं इस Contactor को ऑन कर देता हूँ तो ये एनसी कॉन्टैक्ट क्या होगा, एनओ बन जाएगा, ठीक है, और जो इंडिकेशन लैम्प है वो ग्लो करना बंद कर देगी। अब देखिए, अब मुझे क्या करना है कि ये जो हमारा रेड इंडिकेशन लैंप है इसको ग्लो कराना है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से एक wire को कनेक्ट करूँगा और यहाँ से ले जाके इसको दोबारा कनेक्ट कर दूंगा, यानी कि इस इंडिकेशन लैंप पे फेज सप्लाई कनेक्ट कर दूंगा और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दूंगा। जो फेज सप्लाई था उसको मैंने एक एनओ कॉन्टैक्ट के द्वारा कंट्रोल कर दिया, यानी कि इस Contactor के एनओ कॉन्टैक्ट के द्वारा कंट्रोल कर लिया। अब यदि मेरा Contactor ऑन होती है तो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा और पावर सप्लाई को आगे फ्लो करा के इस इंडिकेशन लैंप को ग्लो करा देगा। यदि मेरा Contactor ऑफ है तो ये इंडिकेशन लैंप ग्लो नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आप इस वीडियो का PDF file डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके इस वीडियो का PDF file डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम लॉजिक का इस्तेमाल करके कैसे circuit डायग्राम को ड्रॉ करेंगे उसके बारे में सीख लेते हैं। यहाँ पे पहला लॉजिक ये है कि ये जो हमारा के वन है, यानी कि के वन Contactor है, वो तभी चालू होना चाहिए जब हमारा के टू Contactor ऑफ हो, यानी कि ये Contactor ऑफ है तभी ये वाला Contactor चालू होना चाहिए। तो इसके लिए हम circuit डायग्राम कैसे ड्रॉ करेंगे, तो देखिए इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि ये जो Contactor है इसका जो एन सी कॉन्टैक्ट है उसको हमें यहाँ पे प्रयोग करना पड़ता है, ठीक है। यानी कि इस Contactor का एन सी कॉन्टैक्ट मैंने इसके circuit में कनेक्ट कर दिया, यानी कि के वन के circuit में कनेक्ट कर दिया। अब यदि मेरा के टू Contactor ऑफ है तो क्या होगा, ये एन सी कॉन्टैक्ट ही रहेगा, ठीक है। और मैं इस पुश बटन को प्रेस करता हूँ तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ फ्लो होते हुए सीधे इस Contactor के कोयल में चली जाती है और जो हमारा Contactor है वो दोबारा चालू हो जाएगा। अब यदि मेरा ये Contactor ऑन है तो क्या होगा, ये जो एन सी कॉन्टैक्ट है वो एन ओ रहेगा और एन ओ रहने पे क्या होगा, पावर सप्लाई को आगे फ्लो नहीं होने देगा, चाहे आप जितनी बार इस पुश बटन को प्रेस कर दें। चलिए अब यहाँ पे हम सेकंड लॉजिक को इमेजिन करते हैं। सेकंड लॉजिक क्या है, देखिए ये जो हमारा के वन Contactor है इसके चालू होने के बाद ही हमारा जो के टू Contactor है वो चालू होना चाहिए, यानी कि ये जो हमारा के टू Contactor है इसको हम कितने बार भी इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस कर दें ये हमारा के टू चालू नहीं होना चाहिए।
जब तक ये के वन Contactor चालू ना हो, ठीक है। यानी कि इसके चालू होने के बाद ही के टू Contactor ऑन होना चाहिए। तो इसके लिए हम कैसे Circuit बनाएं, तो देखिए यहाँ पे मैंने ड्यूअल स्टार्टर ऑलरेडी बनाया हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस Contactor का लॉजिक आपको के टू के Circuit में कनेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे ये आपको सोचना है कि कौन सा कॉन्टैक्ट यूज़ करें, एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ करें या फिर NC contact use करें। तो यहाँ पे लॉजिक क्या है, इसके चालू होने के बाद, इसके चालू होने के बाद इसको चालू करना है, ठीक है। यानी कि इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है उसका उपयोग आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। अब क्या ऐसे काम करेगा दोस्तों, देख लीजिए। यदि ये Contactor चालू होता है, यानी कि इस पुश बटन को प्रेस करता हूँ तो ये Contactor हमारा चालू हो जाएगा, ठीक है। ये चालू होते क्या होगा, इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो NC में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और क्या करेगा, पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देगा। अब यदि ये Contactor चालू नहीं है तो ये एनओ कॉन्टैक्ट ही रहेगा। अब मैं जितनी बार इस पुश बटन को प्रेस करूं, हमारा जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो पावर सप्लाई को आगे फ्लो नहीं होने देगा और ये जो Contactor है वो चालू नहीं हो सकता। तो इस लॉजिक के हिसाब से हमें क्या करना है कि ये जो हमारा के वन Contactor है इसका एनओ कॉन्टैक्ट हमें के टू के Circuit में उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो कुछ इस प्रकार से हम एनओ NC contact का उपयोग करके लॉजिक डेवलप कर सकते हैं और उसका Circuit डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आपके लिए एक क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए आपको इस क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, देखिए आपको यहाँ पे Circuit डायग्राम को चूज करना है कि कौन सा Circuit डायग्राम सही है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, यानी कि हमारा लॉजिक क्या है, देख लीजिए। आपके पास में दो Contactor हैं, के वन Contactor और के टू Contactor, ठीक है। अब यहाँ पे इन दोनों Contactor को आपस में इंटरलॉक करना है, यानी कि एक समय में केवल एक ही Contactor चालू होना चाहिए, यानी कि आपका के वन Contactor चालू हो जाए या फिर के टू Contactor चालू हो जाए, इन दोनों में से केवल एक ही Contactor एक समय में चालू होना चाहिए। यदि के वन चालू है तो के टू चालू नहीं होना चाहिए और यदि के टू चालू है तो के वन चालू नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे चार Circuit डायग्राम आपके सामने बना के रखा हूँ, ठीक है। इनमें से आप अपना आंसर चूज करिए और उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पहले ऑप्शन में मैंने क्या किया हूँ कि ड्यूअल स्टार्टर बनाया हूँ और उसमें मैंने क्या किया हूँ कि के टू का एनओ कॉन्टैक्ट जो है उसको मैंने के वन के Circuit में यूज़ कर लिया हूँ, ठीक है। और के वन का जो एनओ कॉन्टैक्ट था उसको मैंने के टू के Circuit में कनेक्ट कर लिया हूँ। यदि आपका आंसर कि ए है तो आप कमेंट बॉक्स में ए कमेंट करिए। उसके बाद बी ऑप्शन में क्या है, देखिए ये जो हमारा के वन का Circuit है उसमें मैंने के वन का एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ कर लिया हूँ, ठीक है। और के टू के Circuit में के टू का एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ कर लिया। यदि आपका आंसर बी है तो आप कमेंट बॉक्स में बी कमेंट करिए। और सी में क्या है दोस्तों, देखिए जो हमारा के वन Contactor है उसका NC contact मैंने उसी के Circuit में यूज़ कर लिया हूँ और के टू का उसी के Circuit में यूज़ कर लिया हूँ, यानी कि के टू का NC contact उसी के Circuit में यूज़ कर लिया हूँ। और जो हमारा डी ऑप्शन है उसमें क्या है दोस्तों, देख लीजिए ये जो हमारा Contactor के वन है इसका NC contact के टू के Circuit में यूज़ किया गया है और ये जो हमारा के टू Contactor है इसका NC contact हमने के वन के Circuit में किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना आंसर चूज़ करिए और उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।